पूजा मॉर्निंग पहले तो नंबर्स पर ही फोकस कर लेते हैं जो बाजार बंद होने के बाद आए हैं।
जी शुरुआत करते हैं अपोलो हॉस्पिटल से और नतीजे अनुमान से बेहतर नजर आ रहे हैं। आय में 15 परसेंट की बढ़त और मुनाफा बढ़ा है बासठ परसेंट से कंपनी का, तो अच्छे नतीजे दिखाई दे रहे हैं अपोलो हॉस्पिटल्स की तरफ से। पावर ग्रिड के नतीजे थोड़े सपाट हैं, आय में भी सपाट बढ़त देखने को मिली है, मुनाफा भी सपाट है। अगर देखें तो कामकाजी मुनाफे में मामूली दो परसेंट की गिरावट कंपनी ने दर्ज की है। इसके अलावा कंपनी ने साढ़े चार रुपए प्रति शेयर के डिविडेंड की भी घोषणा की, जिसके की रिकॉर्ड डेट चार सितंबर है। नतीजों की बात करें तो काफी सपाट नंबर्स देखने को मिले हैं और अनुमान के हिसाब से अगर देखेंगे तो काफी मिले जुले नंबर्स थे। टाटा स्टील अगर देखेंगे तो अनुमान से बेहतर नजर आ रहे हैं नंबर्स हर पैमाने पर। आय में दो परसेंट की गिरावट जरूर है, लेकिन बावन हजार नौ छह सौ के आसपास के फिगर्स हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, उसके सामने तिरपन हजार नौ सौ पाँच करोड़ की आय आई है और मुनाफा अगर देखेंगे तो वहां पर अठारह परसेंट की बढ़त कंपनी ने दर्ज की है। मार्जिन भी बढ़े हैं, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट से बढ़कर इलेवन पॉइंट फोर परसेंट के मार्जिन के नंबर्स कंपनी ने पोस्ट किए। वायदा बाजार से चंबल फर्टिलाइजर्स के नंबर्स ऑपरेशनली बेहद ही स्ट्रांग नजर आ रहे हैं। हालांकि रेवेन्यू अनुमान से बेहतर है, लेकिन बाकी सारे अनुमान से कमजोर है, लेकिन बाकी सभी पैमाने पर देखेंगे तो नतीजे बेहतर नजर आ रहे हैं। आय में उन्नीस परसेंट की बढ़त, मुनाफा बयालीस परसेंट बढ़ा है कंपनी का। गुजरात गैस के नंबर स्टैंडअलोन के लिहाज से बात करें तो नतीजे कमजोर नजर आ रहे हैं। आय में पंद्रह परसेंट की गिरावट, मुनाफे में सात परसेंट की गिरावट कंपनी ने दर्ज की। और जीएसपीएल के नतीजों की बात करें तो अनुमान से हल्के बेहतर नंबर्स नजर आ रहे हैं। आय में आठ परसेंट की गिरावट है, मुनाफा अगर देखेंगे तो वहां पर अड़तीस परसेंट की गिरावट है, लेकिन और ज्यादा गिरावट की हम उम्मीद कर रहे थे, उससे बेहतर नंबर्स जीएसपीएल के नजर आ रहे हैं।
ओके, ये तो महत्वपूर्ण नंबर्स हो गए जिस पर मार्केट रिएक्ट करेगा, लेकिन पूजा ये भी बता दीजिए कि कौन से ट्रिगर्स हैं और खबरों के दम पर आज कहाँ एक्शन रहेगा।
जी, ट्रिगर्स की पहले बात करते हैं। आज महिंद्रा एंड महिंद्रा Nifty से और ट्रेंट के नंबर्स आएंगे तो उस पर नजर रहेगी। वायदा बाजार से भी आ, सूची काफी लंबी है। Abbott India, Aditya Birla fashion, Escorts Kubota, Indian hotel समेत काफी सारे कंपनियों के नतीजे आएंगे तो उस पर नजर रहेगी। यथार्थ हॉस्पिटल्स नतीजों के साथ फंड जुटाने पर भी विचार किया जाएगा। श्रीराम फाइनेंस और नवीन फ्लोरिंग पर भी नजर रखी, ये दोनों ही कंपनियां एक्स डिविडेंड कारोबार करेंगी। प्राइमरी मार्केट में भी हलचल काफी ज्यादा है। सैजिलिटी इंडिया का आईपीओ कल दूसरा दिन था, आईपीओ आज बंद हो रहा है। दूसरे दिन पॉइंट फाइव टू गुना का सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। स्विगी का दूसरे दिन की बात करें तो पॉइंट वन टू गुना ये सब्सक्राइब हुआ है। और एक्मे सोलार होल्डिंग्स आज दूसरा दिन है, पहले दिन पॉइंट थ्री नाइन परसेंट का, पॉइंट थ्री नाइन टाइम्स का सब्सक्रिप्शन यहाँ पर देखने को मिला। और आज निवा बूपा हेल्थ इंश्योरेंस का आईपीओ आज से खुलेगा। प्राइस बैंड सत्तर से चौहत्तर रुपए है। एंकर निवेशकों की बात करें तो उसका भी अपडेट आ गया है। बत्तीस एंकर निवेशकों के जरिए नौ सौ नब्बे करोड़ रुपए कंपनी ने जुटाए। वॉकहार्ट पर नजर रखिए, आज कंपनी का QIP launch, issue price, issue size जो था वो हजार करोड़ कंपनी इस क्यूआईपी के जरिए जुटाएगी और जो इशू प्राइस तय हुआ है वो ग्यारह सौ पाँच, इंडिकेटिव प्राइस की बात करें तो ग्यारह सौ पाँच की इशू प्राइस तेरह परसेंट डिस्काउंट पर ये फ्लोर प्राइस के तय हुआ है। एमएससीआई में कुछ बदलाव हुए हैं, पांच स्टॉक को स्टैंडर्ड इंडेक्स में शामिल किया है, जिसमें कि Alkem lab, BSE, Kalyan jewellers, Oberoi realty और वोल्टास शामिल है। वहीं स्मॉल कैप इंडेक्स में भी सूची काफी लंबी है, तेरह stocks को शामिल किया है, सात stocks को निकाला गया है, तो इस पर भी आज नजर रहेगी। एचडीएफसी बैंक भी फोकस में रहेगा, इसके चलते एमएससीआई इंडेक्स में कंपनी का वेटेज बढ़ चुका है, तो पंद्रह करोड़ से ज्यादा के इन्फ्लो आने की भी बात, पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा के इन्फ्लो आने की भी बात हो रही थी। हिंदुस्तान जिंक सरकार ओवर सब्सक्रिप्शन विकल्प के तहत पॉइंट फाइव परसेंट हिस्सा जारी करेगी। हम आपको बता दें कि ओएफएस खुला था कल, नॉन रिटेल पोर्शन करीब 140 परसेंट सब्सक्राइब हुआ और आज रिटेल निवेशकों के लिए ये ओएफएस खुलेगा। आरवीएनएल आज वापस से फोकस में, लगातार ये कंपनी फोकस में बनी हुई है अपने ऑर्डर जीतने के कारण। अब कंसोर्शियम को 1917 करोड़ के प्रोजेक्ट के लिए कंपनी ने सबसे कम बोली लगाई है और यहाँ पर काफी सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिसका कि यहाँ पर बात की गई है। और इसके अलावा पूर्व मध्य रेलवे ने भी 180 करोड़ के प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर लेटर जारी किए हैं, जो कि 18 महीने में ऑर्डर ये पूरा होगा। तो आरवीएनएल हम देख रहे हैं लगातार फोकस में बना हुआ है।
ओके, बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारा एक्शन आज स्टॉक स्पेसिफिक और सेक्टर स्पेसिफिक देखने को मिलेगा।